Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे water vascular system of sea star. Sea star को आप लोग कॉमनली अपनी भाषा में starfish भी बोलते हो और बायोलॉजिकल भाषा में हम इसे पेंटासेरॉस बोलते हैं, लेकिन करेक्ट इसको हम लोग seastar ही बोलेंगे। ओके, क्यों बोलेंगे seastar और क्यों नहीं बोलेंगे starfish, इस चीज़ की पूरी की पूरी डिस्कशन हम लोगों ने पार्ट वन में कर लिया है पेंटासेरॉस की वीडियो में। This is our part two, जहां हम वाटर वैस्कुलर सिस्टम पढ़ेंगे। Okay, and this is the last video. Okay, इसी वीडियो के साथ bsc5thsemester के फोर यूनिट्स आप लोगों के कंप्लीट हो जाएंगे कल से, ठीक है, या फिर परसों से पैरासाइटोलॉजी की वीडियो आप लोगों की स्टार्ट हो जाएगी। That is your unit five. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग जरूर से इंट्रोडक्शन, क्लासिफिकेशन एंड मॉर्फोलॉजी जो पार्ट वन में हमने क्लियर किया है उस वीडियो को जरूर देखना, तभी ये वीडियो देखने आना। ओके, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ से मिलती जुलती हैं। देखिए, वाटर वैस्कुलर सिस्टम नाम से ही पता चल रहा है कि वाटर का रोल है इसमें, पानी, पानी की एंट्री और पानी का एग्जिट, पानी का starfish की बॉडी में घुसना और फिर बाहर निकलना, ये पूरा का पूरा जो सिस्टम होता है इसे हम लोग वाटर वैस्कुलर सिस्टम कहते हैं। ये एकल मतलब कि अकेले एक एक्टिविटी तो है ही हमारे seastar में, लेकिन साथ ही साथ ये अदर फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ जैसे कि लोकोमोशन, डाइजेशन, रेस्पिरेशन, बहुत सारी चीज़ों को ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो ये अकेले ही खुद की तो एक एक्टिविटी है, खुद तो ये हो रहा है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम बहुत ज़रूरी है सी वाटर में, साथ ही साथ ये अदर जो एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। ये आगे हम देखेंगे। ये टॉपिक बहुत बच्चों को हार्ड लगता है, but I will try my best कि आपको इसे हलवा क्लियर करने में हम बहुत मतलब पूरी की पूरी कोशिश करेंगे। देखिए, हमने समझाया कि वाटर है तो वाटर से भाई जुड़ा चीज़ यही है कि वाटर करंट की एंट्री एंड वाटर करंट का एग्जिट, यही मेन फोकस रखता है कि पानी अंदर आया फिर पानी बन-, आ, बाहर गया। ठीक है, देखिए जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम है ये बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है लोकोमोशन में। जो बॉडी होती है seastar की, उसके लोकोमोशन में, चलने में, गति में, जो seastar है वो कैसे चल रहा है, कैसे गति कर रहा है अपनी बॉडी में, इसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है हमारा वाटर वैस्कुलर सिस्टम। क्योंकि वाटर है और वाटर के द्वारा प्रेशर लगाया जाता है। जो वाटर के द्वारा प्रेशर लगाया जाता है हम उसे हाइड्रोलिक प्रेशर बोलते हैं। तो हाइड्रोलिक प्रेशर जो है वो लोकोमोशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ठीक है, देखिए जितने भी वाटर वैस्कुलर सिस्टम्स होते हैं, लाइक जहाँ भी आप सिस्टम वर्ड पढ़ोगे वो एक्चुअली में बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर के बना होगा। कोई अकेला इंसान सिस्टम नहीं बना सकता है। You need ten to twelve people to make a system.
ठीक है, to run a work in a systematic manner. ठीक है, कोई भी काम सिस्टमैटिक मैनर में कराने के लिए आपको क्या चाहिए, एक सिस्टम बैठाना पड़ता है। ठीक है, तो वाटर वैस्कुलर सिस्टम भी बहुत सारे कंपोनेंट से, बहुत सारे जो हमारे seastar हैं उनके पार्ट से मिलकर के बना है। तो यहाँ पे कुछ लिस्ट दिए हुए हैं पार्ट्स के, उनको आपको पूरा का पूरा रटना है। अब इसके ट्रिक हम आपको बताएंगे बीच में, जहाँ हमें ज़रूरी लगेगा वहाँ पर हम आपको इसकी ट्रिक बताएंगे कि आपको कैसे इन सभी पार्ट को याद करना है। नाम देख लेते हैं। सबसे पहला पार्ट है madreporite. Okay, the second part is stone canal, the third part is ring canal, the fourth is Tiedemann's body, the fifth is pollen vesicle, the sixth one is radial canal, the seventh lateral canal and the last and the eighth one is tube feet. ठीक है, हमें ये चीज़ बतानी ज़रूरी है कि ये सभी जो आप लोगों ने एट नेम्स देखे हैं, एट पार्ट्स देखे हैं जो कि इंक्लूड है वाटर वैस्कुलर सिस्टम को एक अच्छे से रन कराने के लिए, इन सभी पार्ट को एज इट इज़ आपको याद करना है। आपको मैड्रीपोराइट के बाद स्टोन कैनॉल ही याद करना है, स्टोन के बाद रिंग कैनॉल ही याद करना है, क्योंकि अगर हमने जिम्मेदारी ली है आप लोगों को ये पूरा वीडियो के लास्ट तक याद कराने की, तो जैसा हम कहेंगे प्लीज़ आप वैसा करना। इन सभी को एज इट इज़ आपको याद करना है लाइन वाइज में। बहुत बच्चे याद कर लेंगे, बहुत बच्चे कंफ्यूज होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हमने बताया ना, हम ट्रिक बताएंगे और ट्रिक में आपको एज इट इज़ आपको from madreporite to tube feet के बीच में जितने भी हैं वो सभी आपको एज इट इज़ याद हो जाएंगे, कोई भी नंबरिंग में चेंज नहीं होगा। ठीक है, देखिए अब ये जितने भी हमारे पार्ट्स हैं ये वाटर वैस्कुलर सिस्टम के हैं। तो कहाँ ये पार्ट है? हमने आपको नॉर्मल अगर starfish का जो डायग्राम बताया था वो क्या बताया था, था कि बीच में पेंटागोनल क्या होता है, डिस्क होता है। क्या होता है? पेंटागोनल डिस्क होता है। और इसी डिस्क से क्या होते हैं, जो आर्म्स होते हैं starfish के वो एराइज होते हैं। ओके, ये आर्म्स एराइज है। यहीं आप माउथ वगैरह देखते हो और यहीं ऊपर के साइड पे यहाँ कहीं आप मैड्रीपोराइट देखते हो, द फर्स्ट वन। अब यही मैड्रीपोराइट से सब कुछ स्टार्ट होता है। अगर डायग्रामेटिक की बात करें तो देखिए this one is the best diagram, जहां आपको केवल से केवल एक चीज़ करनी है कि इस सीव प्लेट को हटा करके यहाँ पर आपको मैड्रीपोराइट लिख देना है। ठीक है, ये क्या है? ये है आपका मैड्रीपोराइट, एम लिख रहे हैं। ठीक, देखो this one is the madreporite.
This part is the madreporite of the sea star जो कि इस सेंट्रल डिस्क में प्रेजेंट है, ठीक है। ये सेंट्रल डिस्क है इनकी। पेंटागोनल, देखो माउथ जो इनका होता है और मैड्रिपो, देखो सबसे पहले तो हमने आपको बताया था कि माउथ और मैड्रिपोराइट दोनों अलग-अलग जगह पर हैं। जैसे starfish में एक एबोरल साइड होती है, एक ओरल साइड होती है। तो ओरल साइड पे आप देखते हो माउथ और एबोरल साइड पे आप देखते हो मैड्रिपोराइट। तो ये इनका एबोरल साइड है जहाँ पर आप मैड्रिपोराइट देख रहे हो, ठीक है, समझ गए। उसके बाद देखो मैड्रिपोराइट से जो वाटर है उसकी एंट्री होती है। देखिए ये वाटर है, इसकी एंट्री इस मैड्रिपोराइट से अंदर हो रही है। ये रहा हमारा स्टोन कैनॉल। डायग्राम अच्छे से समझो फिर बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाएंगी। This one is the stone canal जो कि मैड्रिपोराइट और जो हमारे रिंग कैनॉल है उससे उसको कनेक्ट कर रहा है। रिंग कैनॉल कहाँ है? This one, this one is the ring canal. देखिए ये हमने डार्क कर दिया। This one is the ring canal और रिंग कैनॉल एंड मैड्रिपोराइट को कौन जोड़ रहा है? ये रहा मैड्रिपोराइट, इसको कौन जोड़ रहा है? जो हमारा ये स्टोन कैनॉल है वो, ठीक है। तो पानी मैड्रिपोराइट में आएगा, फिर स्टोन कैनॉल में जाएगा, फिर रिंग कैनॉल में जाएगा एंड रिंग कैनॉल के जस्ट बाद वो कहाँ जाएगा? रेडियल, जो हमारा रेडियल कैनॉल होता है वो। And this one is the radial canal जो कि रिंग कैनॉल से क्या है, चार पांचों तरफ इनके आर्म्स में ऐसे फैले हुए हैं, ठीक है। This one is the radial canal. फिर रेडियल कैनॉल के बाद यहाँ पर आप स्ट्रक्चर देखोगे, अभी ये बस आपको ये ट्यूब फिट का स्ट्रक्चर दिखाया है, लेकिन रेडियल कैनॉल अगर एक ऐसे बना हुआ है तो यहाँ पे आपको ऐसे लेटरल कैनॉल्स भी दिखेंगी। तो यहाँ ऐसे करके आपको लेटरल कैनॉल्स दिखेंगी एंड उन लेटरल कैनॉल्स के ऊपर ही ये ऐसे करके आपको ट्यूब फिट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यही आपके स्ट्रक्चर्स हैं जो आपको याद करने हैं। दो अलग से आपने पढ़ा, हमने यहाँ पे मैड्रिपोराइट की बात की, हमने स्टोन कैनॉल की बात की, हमने रिंग कैनॉल की बात की, हमने रेडियल कैनॉल की बात की, हमने ट्यूब फिट की बात की, हमने केवल से केवल टिडमैन्स बॉडी एंड पोलियन की बात नहीं की, क्योंकि जो टिडमैन्स बॉडी होते हैं ये एक्चुअली में कहाँ प्रेजेंट होते हैं, जो रिंग कैनॉल है ना, देखो रिंग कैनॉल है ना, उसमें ऐसे ये लगे रहते हैं, ठीक है। दो के बीच में ये दो आर्म्स है ना, उनके बीच में एटलीस्ट, एटलीस्ट दो तो टिडमैन्स बॉडी होंगे, दो इधर, फिर दो इधर, फिर दो इधर, दो इधर, ये इस तरीके से टिडमैन्स बॉडी लगे होते हैं और बीच में आपको पोलियन वेसिकल्स भी दिखाई देते हैं जो कि डायसेक्ट करने पे दिखाई देगा, ठीक है। समझ में आ गया, स्ट्रक्चर समझ में आया। अब देखो अगर हम starfish का सब कुछ किनारे हटा दें और केवल वैस्कुलर सिस्टम पे हम फोकस करें तो हमें ये डायग्राम starfish में देखने को मिलता है, जहां हमें क्या दिख रहा है, मैड्रिपोराइट, ठीक है, देन हमें दिख रहा है स्टोन कैनॉल।
देन हमें दिख रहे हैं रिंग कैनॉल। रिंग कैनॉल में आपको दिखाई दे रहे हैं टिडमेंस बॉडी, ठीक है, ये हो गया टिडमेंस बॉडी। रिंग कैनॉल से ओरिजिनेटेड है आपके सेम कल, ये कलर ले लेते हैं, यहाँ ओरिजिनेटेड है आपके क्या, रेडियल कैनॉल्स, ओके। और रेडियल कैनॉल से ओरिजिनेटेड है क्या, लेटरल कैनॉल। और हर लेटरल कैनॉल में लेफ्ट एंड राइट साइड में आप देखोगे ट्यूबफिट जो हैं वो इस तरीके से जुड़े होंगे। स्ट्रक्चर समझ में आ गया? गेटिंग माय पॉइंट? स्ट्रक्चर समझ में आया? अब हम पढ़ते हैं कि कैसे जो पानी है वो अंदर आता है और क्या सारी चीज़ें होती हैं, और लाइक जितने भी आपने पार्ट्स पढ़े हैं उस पार्ट्स में वो कैसे ट्रैवल करता है। पूरा जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम है वो हम आगे के तीन स्लाइड में खुद लिख करके आपको पढ़ाने जा रहे हैं। ये हमने आगे स्लाइड्स में मेंशन नहीं किया है, स्लाइड्स में हमने थ्योरी पोर्शन दिया है जो कि हम सब कुछ पढ़ने के बाद आपको वहाँ पे रिवाइज कराएंगे। जो हम यहाँ बताने जा रहे हैं एक सिस्टमेटिक वे में, वो आपको कॉपी में नोट करना पड़ेगा, तो साथ में कॉपी एंड पेन लेकर के बैठ जाना। देखो, देखिए हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोगों ने पढ़ा water vascular system of sea star, ठीक है, ये हमने क्या किया है, पढ़ा है। देखिए वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो है इसको एक्चुअली में आप सरल भाषा में कह सकते हो सिस्टम ऑफ कैनॉल्स। क्या बोल सकते हो आप? आप बोल सकते हो सिस्टम ऑफ कैनॉल्स, ओके, क्योंकि जो हमारा स्टोन कैनॉल है, कलेक्टिंग कैनॉल्स हैं, रेडियल कैनॉल्स हैं, लेटरल कैनॉल्स हैं, ट्यूबफिट, ये हर एक तरह के कैनॉल्स ही हैं। इसीलिए आप बोल रहे हो कि वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो seastar का है ये कैनॉल्स के सिस्टम है। बहुत सारे कैनॉल मिलकर के एक वर्क कर रहे हैं, वाटर की एंट्री एंड एग्जिट को रेगुलेट कर रहे हैं। दैट्स वाई हम इन्हें सिस्टम ऑफ कैनॉल्स बोलेंगे। समझ गए? देखो कैनॉल जो वर्ड है यहाँ पर ये यूज़ किया गया है क्योंकि बहुत सारे नली लाइक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो हैं वो यहाँ पर यूज़ आ रहे हैं, ठीक है। देखो कैनॉल्स की कुछ कैरेक्टरिस्टिक है, दो आपको ना इन कैनॉल्स के बारे में दो कैरेक्टर्स आपको याद करना है जो हम बता रहे हैं। कुछ भी स्लाइड में मेंशन नहीं है आगे, केवल से केवल थ्योरी है, तो ये सारी चीज़ें प्लीज़ लिखते रहना, कॉपी पेन लेकर के बैठना। देखो अगर हम कैनॉल की बात करें तो यहाँ जितने भी टाइप के हमने आपको कैनॉल बताया, ring canal, stone canal, collecting canal, radial canal, lateral canal, जितने भी कैनॉल बताए हैं वो सभी क्या होंगे, उनके पास मस्कुलर वॉल्स होंगी। क्या होगा, हैव मस्कुलर वॉल, ओके, समझ गए। सेकेंड कैरेक्टर, ये जो कैनॉल्स हैं ये इंटरनली लाइंड हैं, ठीक है, ये इंटरनली, ठीक है, अंदर से ये इंटरनली लाइंड हैं सीलिएटेड, किससे? सीलिएटेड एपिथेलियम से। Okay, lined by ciliated epithelium, ठीक है, कि ये सीलिएटेड एपिथेलियम से क्या है, लाइंड है और इनके पास मस्कुलर वॉल जो है वो प्रेजेंट है। लाइक अगर हम बनाते हैं एक कैनॉल, मान लीजिए कि this is the canal, a tube like structure, एक नली लाइक जो स्ट्रक्चर है उसी को हम कैनॉल बोल रहे हैं। तो इनके पास जो इनकी वॉल होगी, ये जो इनकी वॉल है, ठीक है, वेट, ये जो इनकी वॉल है ये एक्चुअली में क्या है, ये मस्कुलर है, ठीक है, ये मस्कुलर वॉल हो गई। और अंदर ये लाइंड कैसे है, ये वॉल, ये वॉल लाइंड कैसी है, ये वॉल लाइन है सीलिएटेड एपिथेलियम से, मतलब कि सीलिया छोटे छोटे, लाइक अगर हमने एक पार्ट इसका उठाया, ठीक है, हमने मान लीजिए यहाँ पे एक पार्ट इसका उठाया तो हम कुछ इस तरीके से देखेंगे, ये बन गया हमारा एक कैनॉल का एक पार्ट जो कि लाइंड हो गया मस्कुलर वॉल से, और इसमें इस तरीके से क्या होगा, सीलिएटेड, इसमें क्या होंगी, एपिथेलियम की लाइन होगी। ये जो सीलिएटेड एपिथेलियम है, ठीक है, ये जो सीलिएटेड एपिथेलियम है इसका क्या रोल है, क्या फंक्शन है? तो ये जो सीलिएटेड एपिथेलियम होता है ये काम करता है अंदर कैनॉल की बॉडी, जो ये एक ट्यूब कैनॉल है इसमें वाटर हो या फिर कोई भी पार्टिकल हो उसको आगे की तरफ मूव कराने के लिए, ठीक है। क्या हमने बोला कि वाटर मतलब कि कोई भी फ्लूइड लिख सकते हो, लेकिन हम वाटर वैस्कुलर की बात करें तो हम वाटर लिख रहे हैं, और कोई भी पार्टिकल, इनको आगे की तरफ मूव कराने में ये सीलिएटेड एपिथेलियम हेल्प करता है। हमने बताया कि पानी मैड्रिपोराइट से घुसेगा, फिर काफ़ी सारे पार्ट्स होंगे उसमें जाएगा। कैसे जा रहा है, कैसे मूवमेंट हो रही है, because of this ciliated epithelium, यही मूवमेंट करा रहा है उस वाटर का। समझ गए? ठीक है। तो water vascular system is a system of canal. Canal have muscular walls and they are internally lined by ciliated epithelium. Ciliated epithelium helps in the movement of particle and fluid. अब हम क्या बात करेंगे, जितना भी हमने इनमें अभी पार्ट्स देखे हैं अब थोड़ा हम उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करें कि वाटर कहाँ जाता है। सबसे पहले वाटर एंटर करता है थ्रू द मैड्रिपोराइट। किसके थ्रू एंटर करता है? मैड्रिपोराइट के। वेट, देखिए, this is your madreporite, okay, this one is the madreporite जिसमें एक वाटर क्या कर रहा है, एक वाटर नहीं मतलब वाटर जो है वो एंटर कर रहे हैं। ये रहा वाटर, ठीक, इस मैड्रिपोराइट में एंटर कर रहा है। फिर देखिए यहाँ क्या है, ये कहाँ गया वाटर, मैड्रिपोराइट में। ओके, मैड्रिपोराइट में एक्चुअली क्या होता है ना, मैड्रिपोराइट्स में एक्चुअली में 250 माइन्यूट पोर्स होते हैं, 250 एकदम सूक्ष्म छिद्र होते हैं। क्या होते हैं, माइन्यूट पोर्स होते हैं, मतलब कि एकदम सूक्ष्म क्या होते हैं, छिद्र होते हैं। और ये जितने भी पोर्स हैं, 250 पोर्स हैं, हर एक पोर एक कैनॉल बनाता है। लाइक अगर यहाँ पर, यहाँ पर इसमें एक पोर है तो वो ऐसे कैनॉल बनाएगा, फिर दूसरा ऐसे बनाएगा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे करके ये क्या बना देंगे, एक पोर कैनॉल बनाएंगे। क्या बनाएंगे ये, ये बनाएंगे पोर कैनॉल, ठीक है। अब जो एक एक पोर ने पोर कैनॉल बनाया है, ये सब आकर के एक जगह कलेक्ट होंगे, लाइक दिस। ये आ गया इनका कलेक्शन। ऐसे जो होंगे ये 250 आकर के यहाँ पे कलेक्ट हो जाएंगे, जिसे हम कहेंगे कलेक्टिंग कैनॉल। यहाँ पर अब बन जाएगा क्या, कलेक्टिंग कैनॉल, ठीक है। क्या बना, कलेक्टिंग कैनॉल, ठीक, समझ गए। अब यहाँ कलेक्टिंग कैनॉल तक पानी आ गया, लाइक बाहर से पानी आया, मैड्रिपोराइट के हर एक पोर से वो नीचे की तरफ ट्रैवल किया, फिर वो ट्रैवल करके कहाँ चला आया, कलेक्टिंग कैनॉल्स तक। फिर यहाँ कलेक्टिंग कैनॉल्स जो हैं वो लीड करेंगे एम्प्यूला तक, ठीक है। यहाँ से जितना पानी होगा वो जाएगा एम्प्यूला तक, ठीक है। अब एम्प्यूला से क्या होगा ना कि आप देखोगे स्टोन कैनॉल, ठीक है। यहाँ तक का जो पार्ट आपने पढ़ा है ये है आपका मैड्रिपोराइट का पार्ट, ठीक है। Like this whole part is your madreporite, ठीक है। मैड्रिपोराइट तक आपने पढ़ लिया, पानी आ गया। अब देखो मैड्रिपोराइट के बाद आपने पढ़ा स्टोन कैनॉल, जो कि रिंग कैनॉल से मैड्रिपोराइट को जोड़ रहा था, ठीक है। तो पानी आएगा स्टोन कैनॉल में। अब हम बना लेते हैं यहाँ पे स्टोन कैनॉल। ये हो गया हमारा स्टोन कैनॉल, छोटा सा बनाते हैं, देखिए ये यहाँ कुछ ऐसे करके ये हो गया स्टोन कैनॉल, जो कि नाम क्यों पड़ा स्टोन कैनॉल, क्यों पड़ा स्टोन कैनॉल, क्योंकि ये जो कैनॉल है ये कैलकेरियस, ऐसे कैल्शियम के सबस्टेंस से ना, ऐसे क्या है, बहुत सारे कैल्शियम के सबस्टेंस से क्या है, घिरी हुई है, ठीक है, बहुत सारे, इसी वजह से इसका नाम हमने स्टोन कैनॉल रखा है, ठीक है। अब पानी कहाँ आ गया, स्टोन कैनॉल में।
ओके, पानी आ गया स्टोन कैनाल में। फिर आप स्टोन कैनाल से ये देखते हो कि पानी जो है वो आता है आपके रिंग कैनाल में, ठीक है, रिंग कैनाल में। तो इतना जो अपन लोगों ने पार्ट पढ़ लिया, ये पार्ट, ये पार्ट हो गया हमारे किसका, स्टोन कैनाल का। अब हम पढ़ेंगे रिंग कैनाल। रिंग कैनाल में पानी जो है वो देखिए हम लिख देते हैं सबसे पहले कि आ गया अब ये रिंग कैनाल में। और हमने आपको बताया कि रिंग कैनाल से ही पांचों आर्म्स जो हैं वो इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पाँच ऐसे करके निकली हुई हैं। और रिंग कैनाल में पानी आता है जब, ठीक है, रिंग कैनाल में मान लीजिए पानी यहाँ पर इस कैनाल में आ गया, तो यहाँ से जो पानी है वो हर एक आर्म में जाएगा, हर एक आर्म में, ठीक है। अब सभी आर्म में जा रहा है तो रिंग कैनाल जो है एक गोलाकार स्ट्रक्चर है, गोलाकार क्या है, एक ट्यूब है जहाँ से उस ट्यूब में ना पांच और अनदर ट्यूब जोड़े गए हैं जो कि पानी को इस तरीके से ट्रैवल करा रहे हैं। तो के बाद आप पानी का ट्रैवल देख रहे हो रेडियल कैनाल में। ये रेडियली हर जो एंगल है ना, एक एक एंगल पे निकला हुआ है, तो इसे हम रेडियल कैनाल बोलते हैं। तो रिंग कैनाल से अब पानी कहाँ जाएगा, देखो अब पानी जाएगा किसमें, जो आपके ऐसे हम रेडियल कैनाल्स बना दे रहे हैं, ठीक है, ये आपके जाएगा रेडियल कैनाल में। ओके, अब रेडियल कैनाल में आ गया। हमने आपको बताया कि रेडियल कैनाल जो है, मान लीजिए कि this one is the ring canal, ये हो गए आपके रेडियल कैनाल, और इसी रेडियल कैनाल के लेफ्ट राइट, वन इधर लेफ्ट फिर राइट फिर लेफ्ट फिर राइट, ऐसे करके क्या निकले हुए हैं, लेटरल कैनाल। ये क्या हो गए, लेटरल कैनाल। अब पानी कहाँ जाएगा, हमने बना ही दिया ब्लू कलर से, तो समझ जाना कि पानी जो है रिंग से पहले जाएगा रेडियल, फिर रेडियल से हर एक लेटरल कैनाल में पानी क्या होगा, वो चला जाएगा, ठीक है। तो जो हमने ऊपर देखा रेडियल कैनाल, यहाँ से जो पानी है, ठीक है, यहाँ से अब जो पानी है वो आएगा किसमें, कहाँ जाएगा रेडियल कैनाल से, हमारे लेटरल कैनाल में, ठीक है, समझ गए। फिर लेटरल कैनाल से जो पानी है वो लास्ट आप देखोगे कि ट्यूब फिट में चला जाएगा, एंड ट्यूब फिट का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है। किस तरीके से होता है देखिए, हम लिख देते हैं पहले, फिर कहाँ जाएगा पानी, ट्यूब फिट में। अब देखिए ट्यूब फिट का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, समझिए। ट्यूब फिट के स्ट्रक्चर में आप तीन पार्ट्स देखोगे, ठीक है। मान लीजिए कि this one is a one lateral canal, ठीक है, ये हमारा एक लेटरल कैनाल है। इसमें आपको दो ठे, एक लेफ्ट और एक राइट में आपको दिखेगा tube fit. This one is the ट्यूब फिट का फर्स्ट स्ट्रक्चर जिसे हम बोलते हैं एम्प्यूला। द सेकेंड स्ट्रक्चर एकदम अटैच होता है एम्प्यूला से, that is our podium. And podium का जो लास्ट होल होता है उसे हम बोलते हैं सकर। ठीक है, समझ गए? देखिए वही सेम एज इट इज यहाँ पर आपको दिखेगा क्या, एम्प्यूला। ठीक है, एम्प्यूला का जो नेक रीजन होगा वो हो जाएगा आपका पोडियम, एंड पोडियम का जो लास्ट एक होल होगा उसे हम बोलेंगे सकर। ठीक है, तो हमने क्या बताया आपको कि this one is the what, radial canal, वहां से निकली है lateral canal, and lateral canal में आप देख रहे हो दोनों तरफ ट्यूब फिट। ट्यूब फिट में आपने देखा तीन स्ट्रक्चर, ये क्या है ट्यूब फिट। ट्यूब फिट में आप देख रहे हो तीन स्ट्रक्चर, एम्प्यूला, ठीक है, पोडियम, और ये हो गया सकर। ओके, ये जो तीन स्ट्रक्चर हैं, these three structure क्या है, ये तीनों को मिला करके हम क्या बोलेंगे, ट्यूब फिट। एंड पानी आपके क्या होगा, पूरा सकर की तरफ आ जाएगा और फिर वहां से पानी की क्या हो जाएगी, एग्जिट हो जाएगी। गेटिंग माय पॉइंट? समझ में आ गया सब कुछ? समझ में आया ना? देखो एक बार हम इसको ऐसे कर दे रहे हैं, आप इसको नोट कर लो। चलो स्क्रीनशॉट, फिर ये हो गया आपका second and the third one. अच्छा ये बताओ, हमने जितना भी अभी तक बात किया है उसमें कहीं भी तुम्हें कुछ छूटा हुआ नहीं नजर आया? जैसे हम लोगों ने मैंड्रीपोराइट की बात की, फिर वहाँ से देखा स्टोन कैनाल, वहाँ से देखा रिंग कैनाल, रिंग कैनाल से देखा रेडियल कैनाल, रेडियल कैनाल से देखा लेटरल, लेटरल से देखा ट्यूब फिट। दो तो बाकी रह गया, पूरा आठ था ना, तो ये तो एक दो तीन चार पाँच छः ही है, दो कहाँ गए? दो हैं आपके टिडमन्स बॉडी, ठीक है, क्या है, Tiedemanns body and Polian vesicle. देखो समझो, देखना आराम से ही समझा रहे हैं बिकॉज हम चाहते हैं कि तुम अच्छे से समझ लो। This one is the central part, जहाँ पर आप क्या देखोगे, मैड्रीपोराइट, ठीक है, ये क्या हो गया, this one is the madreporite. और उसको एक मिनट रुक जाओ, इसके जस्ट तुम ऐसे बना लो, ये हो गया, उसके बाद यहाँ बनाओ मैड्रीपोराइट, और मैड्रीपोराइट से निकलता हुआ रिंग कैनाल जो कि तुम्हें इस ब्लैक वाले पार्ट रेडियल कैनाल से जोड़ते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। फिर ये जो अपन ने रिंग कैनाल बनाया है, यहाँ से हम देखेंगे रेडियली एक दो तीन चार पाँच ऐसे निकलते हुए क्या रेडियल कैनाल, रिंग से देखा रेडियल कैनाल निकलते हुए, और फिर हमने देखा लेटरल कैनाल, और फिर लेटरल कैनाल में ही हमने यहाँ पे देखा सैक लाइक स्ट्रक्चर, क्या ट्यूब फिट। ये दोनों कहाँ गए, ये कहाँ गए भाई? तो टिडमेंस अगर हम बॉडी की बात करें तो टिडमेंस बॉडी जो है ये एक्चुअली में आपको दिखाई देगा, लेकिन पोलियन वेसिकल जब आप इसको डायसेक्ट करोगे तब दिखाई देगा। तो पोलियन वेसिकल आप देखते हो ना कि ये पियर शेप के होते हैं और कॉन्ट्रेक्टाइल ब्लैडर इनमें होता है। तो पोलियन वेसिकल का वर्क बता दे रहे हैं, टिडमेंस आपको बता दे रहे हैं कहाँ है और उसका क्या वर्क है, ठीक है। देखो टिडमेंस जो है वो आपको इस तरीके से दिखाई देगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे करके टिडमेंस लगे हुए हैं। टिडमेंस बॉडी का क्या काम है, देखो जो पानी है वो एंटर किया, ठीक है, पानी जो है वो एंटर किया मैड्रिपोराइट से, स्टोन कैनाल में गया, स्टोन से, एक मिनट भैया देखो यहाँ से बता रहे, फिर स्टोन से ये जो पानी है वो चला गया आपके रिंग कैनाल में, रिंग से गया रेडियल और लेटरल। यहाँ जब रिंग कैनाल के पास ये पानी आ रहा है तो एक्चुअली में जो टिडमेंस बॉडी है वो इस पानी को फिल्टर कर रहे हैं। इन्हें देखिए टिडमेंस बॉडी का एक्चुअल में कोई काम नहीं पता है, लेकिन बहुत सारे ऑब्जर्वर्स ने इसे ऑब्जर्व किया है कि ये टिडमेंस बॉडी जो है ये पानी को फिल्टर करने का काम कर रहा है, जो गंदगी है पानी में उसको निकालने का काम कर रहा है, तभी रिंग कैनाल में ही गंदगी बाहर निकल जा रही है और उसके बाद आर्म्स में, मतलब कि जो रेडियल कैनाल्स है उसमें पानी को भेजा जा रहा है आगे। तो रिंग कैनाल्स में टिडमेंस बॉडी जो लगे हुए हैं इनका क्या काम है, इन्हें बोला जाता है, देखिए इन्हें बोला जाता है, कहा जाता है फिल्टरिंग डिवाइस। ओके, क्या बोला जाता है, फिल्टरिंग डिवाइस, या फिर कुछ लोग इसे एंजाइम फॉर्मिंग बॉडीज भी कहते हैं, ठीक है, एंजाइम फॉर्मिंग बॉडीज भी इसे कहा जाता है। वहीं अगर हम पोलियन वेसिकल की बात करें तो पोलियन वेसिकल्स जो होते हैं ये पियर शेप की बॉडी होते हैं। क्या होते हैं ये, पियर शेप की बॉडी होते हैं और रिंग कैनाल के आस ही पास आप देखोगे आउटर साइड पे खुलते हुए, ठीक है, क्या देखोगे रिंग कैनाल के ही आसपास में आप इसको खुलते हुए दिखाई दिखाई देगा ये। और ये एक्चुअली में क्या करता है, जो हमारे पोलियन वेसिकल हैं ये एक्चुअली में वाटर को स्टोर करने का काम करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, वाटर को स्टोर करने का काम करते हैं। साथ ही साथ जो हाइड्रोलिक प्रेशर है उसको भी ये रेगुलेट करते हैं, तो रेगुलेट दी हाइड्रोलिक प्रेशर, समझ गए। तो देखो ये हम इरेज कर रहे हैं, ओके ना इरेज करें, कर दें, बताओ जल्दी, स्क्रीनशॉट हो गया। चलो देखो अगर हम बात करें अब ओवरऑल चीज़ की, तो यहाँ पर देखो पानी आया मैंड्रीपोराइट में, ओके, पानी आया मैंड्रीपोराइट में, गया स्टोन कैनॉल में, रिंग कैनॉल में। रिंग कैनॉल के पास जो टिडमेंस बॉडी है उसने उसको फिल्टर किया। फिल्टर करने के बाद रिंग कैनॉल से जो भी पानी है वो रेडियल की तरफ बढ़ेगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सारा का सारा पानी रेडियल में चला जाए। के साथ साथ रिंग कैनॉल के पास पोलियन वेसिकल भी होता है जो कि सारा का सारा पानी, आ, रेडियल कैनॉल में नहीं जाने देता है, वो कुछ पानी को क्या करता है, स्टोर करके रखता है। और सभी पानी को जितना जरूरत होगा उतना ही तो जाएगा भाई, जितनी जगह होगी रेडियल कैनॉल में पानी उतना ही तो जाएगा, जो एक्स्ट्रा होगा वो पोलियन वेसिकल स्टोर कर लेगा। फिर रेडियल कैनॉल से क्या होगा, पानी आगे जाएगा, फिर लेटरल कैनॉल एंड फिर लास्ट में ट्यूब फिट में। समझ में आ गया? बहुत ईजी था, यस बहुत ईजी था। ठीक है, अभी सब आपको याद करा देते हैं, एक बार आप जल्दी जल्दी थ्योरी देख लो। मैड्रिपोराइट क्या होते हैं भाई, बात से ही आपको समझ में आ गया होगा कि ये राउंडेड बॉडी है। ठीक है, जितनी बार भी स्ट्रक्चर बनाया है उसमें हमने आपको राउंडेड बॉडी ही दिखाया है। तो मैड्रिपोराइट राउंडेड कैलकेरियस प्लेट्स होते हैं जो कि एबोरल साइड पे पाए जाते हैं। स्टार्टिंग में आपको बताया था कि सेंट्रल डिस्क पे एबोरल साइड में मैड्रिपोराइट पाया जा रहा है जो कि कैलकेरियस प्लेट से क्या होता है, राउंड होता है, जिसे कि हम लोग आ, बाद में चल के आप स्टोन कैनॉल देखते हो कि वही कैलकेरियस बॉडी स्टोन कैनॉल बना लेती है। ये जो पोर कैनॉल्स, इसमें बहुत सारे पोर्स पाए जाते हैं, 250 माइन्यूट पोर्स पाए जाते हैं। हर एक पोर जो होता है वो क्या करता है, एक पोर कैनॉल बनाता है और सभी के सभी पोर कैनॉल्स जो होते हैं वो कलेक्टिंग कैनॉल्स बना लेते हैं जो कि जाके एम्पुला में खुलता है, जो कि मैड्रिपोराइट के जस्ट नीचे होता है। फिर ये एम्पुला ओपन होता है एस शेप के स्टोन कैनॉल में। स्टोन कैनॉल जो है वो एक्सटेंड करता है डाउनवर्ड ओरली, मतलब कि एबोरल साइड से ओरल साइड को जोड़ रहा है, मतलब कि एक अपर से नीचे की तरफ जोड़ रहा है, एबोरल से नीचे की तरफ जोड़ रहा है हमारा स्टोन कैनॉल। स्टोन कैनॉल जो है ये ओपन होता है रिंग कैनॉल में, जो कि माउथ के इर्द गिर्द में आप देखते हो। जो वॉल्स होती हैं स्टोन कैनॉल की वो सपोर्टेड की जाती हैं कैलकेरियस रिंग से, जैसा कि हमने आपको बताया, इसीलिए इसका नाम स्टोन रखा गया क्योंकि कैलकेरियस सबस्टेंस यहाँ पे प्रेजेंट है। During it course the stone canal जो है ये इंसीत हो जाता है by a white thin wall tubular coelomic sac, जिसे कि हम एक्सियल साइनस भी बोलते हैं। ठीक है, अपने प्रवाह के दौरान स्टोन कैनॉल एक चौड़ी पतली दीवार वाली ट्यूबुलर सिलोमिक थैली से ढकी होती है, जिसे आचीय साइनस भी कहते हैं। तो स्टोन कैनॉल जो है क्या है, ढकी हुई है एक एक्सियल साइनस से फॉर द प्रोटेक्शन। ओके, देखिए रिंग कैनॉल, रिंग भी कहते हैं, ये इनर साइड पे प्रेजेंट होते हैं, पेरिस्टोमियम रिंग ऑफ ऑसिलस इसे कहा जाता है। डायरेक्टली एबव होते हैं, ये एबोरल साइड पे पाए जाते हैं। और हाइपोन्यूरल रिंग साइनसेस, देखो मतलब कि एबोरल साइड से लेकर के हाइपोन्यूरल रिंग साइनसेस तक ये क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। जो रिंग कैनॉल्स होते हैं ये out inter radially nine small yellowish, देखो यहाँ पे टिडमैन की बॉडी की बात हो रही है कि रिंग कैनॉल जो है वो इंटर रेडियली नौ क्या करते हैं, छोटे छोटे येलो कलर के इरेगुलर या राउंडेड ग्लैंडुलर बॉडी, जिसको कि हम रेसिमोज भी कहते हैं और टिडमेंस बॉडी भी कहते हैं, ये क्या करते हैं, मार्जिन पर अपने दिखाते हैं। लाइक रिंग कैनॉल है, रिंग कैनॉल के ही मार्जिन पे आप देखोगे कि क्या होगा, नौ स्मॉल मतलब कि छोटे पीले कलर के इरेगुलर भी हो सकते हैं, मतलब कोई उनका शेप ना हो, और हो सकता है कि वो राउंड गोले आकार में हो, उस तरह की बॉडी दिखाई देती है, जिसे कि हम लोग रेसिमोस कहते हैं या फिर टिंडमैन्स बॉडी कहते हैं। टिडमैन्स बॉडी देख लो, फिर यहाँ पे तुम्हें स्ट्रक्चर देखो, ये रहा आपका madreporite, stone canal, ring canal. Ring canal पे आपको क्या दिखाई देगा, यहाँ पे, यहाँ पे आपको ऐसे टिडमैन्स बॉडी दिखाई देगी, ठीक है। टिडमैन्स बॉडी जो होते हैं they rest upon the peristolial ring of ocelli, क्योंकि ring canal is also the peristomium ring of ocellus हमने ऊपर पढ़ा। The actual function of Tiedemann, actual function हमें टिडमैन्स का नहीं पता है, लेकिन बहुत सारे ऑब्जर्वर्स ने बताया है कि ये क्या है, ये फिल्टरिंग डिवाइस भी है या एंजाइम फॉर्मिंग बॉडीज भी हैं, ठीक है। एक्चुअल फंक्शन नहीं पता है, however they are suppose to be, और हाँ इन्हें हम लोग लिम्फेटिक ग्लैंड्स भी मतलब बोलते हैं, जो कि एमीबोसाइट जो है ना इसे कंटेन करता है। वाटर वैस्कुलर सिस्टम का जो एमीबोसाइट है वो बनाता है हमारा लिम्फेटिक ग्लैंड। अच्छा, हमने ये बताना आपको हम भूल गए थे कि वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो है, जो कि सिस्टम ऑफ कैनॉल है, तो कैनॉल में दो चीज़ें जाएंगी, ठीक है। एक तो सी वाटर जाएगा, ठीक है, एक तो सी वाटर दिखाई देगा, सेकेंड आपको एमीबॉइड कॉर्पसल्स दिखाई देंगे। तो जो एमीबॉइड कॉर्पसल्स हैं ये माना जा रहा है कि टिडमैन्स जो बॉडी है वही बनाते हैं, तो ये क्या है, एक लिम्फेटिक ग्लैंड है, ऐसा माना जा रहा है, बल्कि हो सकता है कि ना भी हो। तो एक्चुअल फंक्शन इनका नहीं पता है। आपने तीन देखा कि filter device, enzyme forming body as well as the lympho gland जो है, लिम्फोसाइट जो है वो। पोलियन वेसिकल जो है ये ring canal, canal give off inter inner side in the interradial position one two three four in number हो सकते हैं। पोलियन वेसिकल पियर शेप के होते हैं, इनकी वॉल जो होती है पतली होती है, कॉन्ट्रेक्टाइल ब्लैडर होता है, रिजर्वायर भी उसे कहते हैं, इनके पास नेक होता है जिसे कि हम पोलियन वेसिकल कहते हैं, ठीक है। From its outer surface the ring canal give off the जो भी वाटर होगा, अब हम क्या देखते हैं कि रिंग कैनॉल तक आने के बाद वो वाटर कहाँ जाता है, रेडियल कैनॉल में जाता है। रेडियल कैनॉल जो है in the arm the radial canal runs immediately to the oral side. Radial canal से जो पानी है वो ओरल साइड की तरफ आ जाता है। हर एक आर्म में जो रेडियल कैनॉल है वो पानी को भेजता है और पानी भेजता है, उसके बाद वहाँ से जो पानी है वो उनके लेटरल कैनॉल्स में जाता है। देखो यहाँ लेटरल कैनॉल्स में जाता है। फिर लेटरल कैनॉल जो है वो अटैच, लेटरल कैनॉल से क्या होता है, अटैच्ड होता है ट्यूब फिट, जो कि is provided with a wall to prevent back forward जो flow of fluid into the radial canal. Tube feet वहाँ पे क्यों प्रेजेंट है, क्योंकि ट्यूब फिट ये निर्धारित करता है कि पानी जो लेटरल से ट्यूब फिट तक आ रहा है कहीं वो पानी वापस से रेडियल कैनॉल से रिवर्स बैक ना कर जाए, तब पूरा का पूरा सिस्टम ही खराब हो जाएगा। इसी वजह से ट्यूब फिट इस चीज़ को निर्धारित भी करता है, लेटरल कैनॉल इस चीज़ को निर्धारित करता है कि पानी जो है वो रेडियल से फिर अंदर रिवर्स ना चला जाए। ओके, ट्यूब फिट, ट्यूब फिट या फिर हम इसे पोडियम भी कहते हैं, एक hollow elastic thin walled close cylinder thallinuma structure होता है जो कि लेटरल कैनॉल्स के दोनों साइड पाए जाते हैं। इनके पास तीन स्ट्रक्चर्स होते हैं। पहला जो होता है वो एम्पुला, जो कि बैग लाइक स्ट्रक्चर होगा।
मिडिल में आप पोडियम देखोगे जो कि ट्यूबुलर ट्यूब लाइक होगा और डिस्क शेप का आप सकर देखोगे जो कि एकदम नीचे होगा। Like this one is the sac thallinuma structure, this one is the tube like structure and this one is the disc like structure. ठीक है, lies with in the arm, इससे आपको कोई मतलब नहीं है, इस वाली लाइन से आपको कोई मतलब नहीं है, इफ यू वांट तो इसको लिख लेना। अब देखो, अब हम आपको बताते हैं कि आपको कैसे सीरीज वाइज जो है उसे याद करना है, मैड्रिपोराइट वगैरह को किस तरीके से आपको सीरीज वाला याद करना है। ठीक है, समझो एक कहानी अगेन थोड़ी सी छोटी सी है कि टिडमैन है एक बॉय और स्टार नाम की एक लड़की है। ठीक है, तो स्टार नाम की जो लड़की है उसका बॉयफ्रेंड है आपका टिडमैन। तो टिडमैन से स्टार ने बोला कि करेक्ट सिक्स पी एम पे तुम्हें रिंग लेकर के आनी है मेरे लिए, ठीक है, क्योंकि उसका बर्थडे है। स्टार ने बोला कि मेरा बर्थडे है, करेक्ट सिक्स पी एम पे तुम हमें रिंग ला करके दोगे। टिडमैन बेचारा रिंग लेने गया, लेकिन वो थोड़ा सा थोड़ा सा लेट हो गया, वो सिक्स फाइव पे पहुंचा। ठीक है, कितने पे पहुंचा? सिक्स फाइव पे। तो स्टार बोलती है, तो टिडमैन मतलब उसे बताता है कि रिंग बहुत अच्छी है, देख लो। तो स्टार बोलती है कि रिंग तो अच्छी है लेकिन तू लेट है। ठीक है, क्या बोलती है? रिंग तो अच्छी है लेकिन तू लेट है। अब इसी तरीके से आपको याद करना है, क्या याद करना है? देखो, मस्त रिंग टिडमैन, वो बोलती है टिडमैन से कि मस्त रिंग टिडमैन पर लेट है तू। ठीक है, क्या याद करना है? मस्त रिंग टिडमैन। स्टार क्या बोल रही है? starfish की बात कर रहे हैं ना, इसीलिए हमने स्टार लगा दिया है कि तुम कंफ्यूज ना हो कि वाटर वैस्कुलर सिस्टम पढ़े किसका हो। ठीक है, देखो स्टार क्या बोल रही है, मस्त रिंग टिडमैन पर लेट है तू। ठीक है, लेकिन बाद में वो सॉरी वगैरह बोल करके थोड़ा सा क्या कर देता है, कंपनसेट कर देता है। देखो मस्त में तुम्हें याद रखना है, मस्त में तुम्हें याद रखना है एम से मैड्रिपोराइट, एस टी से याद रखना है स्टोन कैनॉल, कि मैड्रिपोराइट के बाद जो वाटर है वो स्टोन कैनॉल में जाता है। फिर रिंग से तुम्हें रिंग कैनॉल याद रखना है कि रिंग कैनॉल में जाता है। फिर रिंग कैनॉल में टिडमेंस बॉडी होती है और क्या होती है, पी से आपको याद रखना है Tiedemann's body and P pollen vesicle होता है। तो पानी टिडमेंस बॉडी जो है उसको फिल्टर करता है, पोलियन वेसिकल स्टोर कर लेता है, जितना पानी होता है चाहिए होता है रेडियल कैनॉल को उसको पास कर देता है। आर से रिंग भी था, आर से रेडियल भी था, तो रिंग वाला सिस्टम यहाँ पे खत्म हो गया, तो एक और आर बचा जिसका मतलब होगा रेडियल कैनॉल। ठीक है, तो ये आर आपको बताएगा रेडियल कैनॉल कि पानी गया कहाँ, रेडियल कैनॉल में। ठीक है, ये पानी कहाँ आ जाएगा, रेडियल कैनॉल में। फिर लेट से मतलब लेटरल, फिर ये पानी जाएगा लेटरल कैनॉल में, और लेटरल से फिर टू मतलब ट्यूब फिट। लेटरल से पानी कहाँ चला जाएगा, ट्यूब फिट में, एंड ट्यूब फिट के तीन स्ट्रक्चर है, ampulla, podium and sucker. Clear, याद हो गया? मस्त रिंग टिडमैन पर लेट है तू। ओके, मस्त रिंग टिडमैन पर लेट है तू। तो madreporite, stone canal, ring canal, Tiedemann's body, pollen vesicle, radial canal, lateral canal और फिर ट्यूब फिट। समझ में आ गया? तो this is all about your water vascular system.
इतना कुछ पढ़ा तो काम क्या है इन वाटर वैस्कुलर सिस्टम का? सबसे most popular and interesting part है इनका लोकोमोशन। जो हाइड्रोलिक प्रेशर ये क्रिएट करते हैं, वाटर की एंट्री एंड एग्जिट जो हाइड्रोलिक प्रेशर क्रिएट करता है उसकी वजह से जो seastar है उसमें मूवमेंट होती है, मतलब कि लोकोमोशन की प्रोसेस देखी जाती है। जो वॉल है हमने आपको बताया कि उसकी दीवारें जो होती हैं वो पतली होती हैं, तो उसके वजह से रेस्पिरेटरी एक्सचेंज जो होता है गैसेस का वो हो जाता है, क्योंकि वाटर में क्या होगा, dissolve oxygen oxygen dissolve oxygen, जिससे कि क्या हो जाएगा, रेस्पिरेशन की भी प्रोसेस हो जाएगी। अनदर ट्यूब फिट जो है वो ऑल्सो एंकर करता है, मतलब कि बॉडी को बहुत अच्छे से बैलेंस वे में रखने की कोशिश करता है, सबस्ट्रेटम से चिपके रहने की कोशिश करता है। सेकेंड, ये खाने को पकड़ने के लिए भी कोशिश करता है। तो ये क्या कर रहा है, capturing and handling the food के लिए भी ये काम आ रहा है। तो this is all about the water vascular system, this is all about your last topic of unit 5। So we are done with the unit 1, unit 2, unit. So this is all about the water vascular system of seastar. I hope कि आपको चीज़ें समझ में आई होगी, आपको ट्रिक भी अच्छी लगी होगी, आपको कॉन्सेप्ट भी सबके सब समझ में आ गए होंगे। अब आप कहीं और वाटर वैस्कुलर सिस्टम नहीं देखने जाओगे, ये हम आशा करते हैं। ओके, तो this is all about the today's video and I hope कि आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करोगे। एज वेल एज ये वीडियो ख़त्म करते ही हमारा यूनिट 4 ख़त्म हो जाता है। We are done with the unit 1, unit 2, unit 3 and unit 4 also of the bsc5thsemesterzoology paper 1। Okay, non chordate तो हमने काफ़ी ख़त्म कर लिया, 5 यूनिट, एंड अब हम पैरासाइटोलॉजी पढ़ेंगे। Plus I want to inform you कि पेपर सेकेंड का हमने, अ, जो कॉर्डेट वाला रीजन है वहाँ यूनिट 1 भी ख़त्म कर दिया है। तो वीडियोस काफ़ी अच्छी आप लोगों को दी जा रही हैं, नोट्स बनवाए जा रहे हैं, तो प्लीज़ दिल खोल करके शेयर करिए वीडियोस को, थोड़ा सब्सक्राइबर बढ़वाइए, थोड़ा अच्छा लगे। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, be happy, bye bye.